जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं अजीत फौजी सुंगरपुरिया और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, हमारी एकेडमी भी है तोशाम के अंदर, जो भी यहाँ पर हमारे पास बच्चे आए हुए हैं, हम तैयारी भी करवाते हैं सभी सेंटरों की, A R O B R O भर्ती की, और जो भी हमारे भाई गेम की तैयारी करना चाहते हैं, फिजिकल की तैयारी करना चाहते हैं, तो वो भी हमारी एकेडमी में आए हुए हैं। आज 31 दिसंबर 2020 साल का आखिरी दिन है और जैसा भी भाइयों आपको सबको पता ही है 2020 कैसा गुजरा है, लेकिन जो बीत गया तो आपको पता ही है, अच्छा ही होता है जो बीत जाता है, वो जैसा भी था वो आपके सामने था। अब आशा करते हैं कि ये जो नव वर्ष है 2021 आपके लिए मंगलमय हो, आपको वो मिले जो आज तक आपको कभी नहीं मिला। ये वर्ष आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली हो। तो दोस्तों, अब बात करते हैं भर्ती के बारे में। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है वो एएससी सेंटर करेगा। एएससी होता है आर्मी सप्लाई कोर्स। ये जो आर्मी सप्लाई कोर्स है इसके दो सेंटर हैं, एएससी नॉर्थ और एएससी साउथ। तो ये जो भर्ती है अभी साउथ में तो हो चुकी है, अभी पिछले महीने ही थी। तो अभी बात करते हैं एएससी नॉर्थ के बारे में। ये जो है यूएचक्यू एनरोलमेंट रैली है, इसमें रिलेशन के बच्चे जा सकते हैं सिर्फ, जिनके भी फादर या ब्रदर जो भी सर्विस में हैं या सर्विसमैन हो चुके हैं, इन जिनके भाई या बेटे भर्ती देखने लायक हैं, जिनकी उम्र एलिजिबिलिटी है, वो भर्ती देख सकते हैं। तो ये जो भर्ती है वो 2 जनवरी 2021 से शुरू होएगी दोस्तों, वन ए टी सी में। वन ए टी सी में जो ये भर्ती करेगा एएससी सेंटर नॉर्थ, ठीक है, और ये बेंगलुरु में है। आजकल बेंगलोर का नाम बेंगलुरु कर रखा है, आपको पता ही है, बेंगलुरु जीरो सेवन है। यहाँ पर ये भर्ती कंडक्ट की जाएगी। ये जो भर्ती है ये सोल्जर जनरल ड्यूटी और सोल्जर ट्रेडमैन दो ही कैटेगरी में आएंगी। और जो सोल्जर ट्रेडमैन है उसमें भी दो कैटेगरी हैं, एक है स्पोर्ट्स, जो स्पोर्ट्स स्टाफ है जो ई आर इक्विपमेंट रिपेयर, और एक सोल्जर ट्रेडमैन जो इसमें शेफ वगैरह जो कुक वगैरह है उसके लिए, रसोईया जो होता है उसकी। तो इस प्रकार से ये भर्ती की जाएगी सोल्जर ट्रेडमैन की और सोल्जर जीडी की। और सोल्जर जीडी की भी इसमें दो प्रकार की भर्ती होती है, आपको पता ही, एक सोल्जर एमटी के लिए होते हैं और दूसरा एक स्टोर के लिए होते हैं। तो इस प्रकार से इसमें ये भर्ती 2 जनवरी को शुरू होएगी। इसमें सबसे पहले प्राइमरी डॉक्यूमेंट चेक होंगे, आपको बता दें सभी कैंडिडेट के, चाहे वो कोई भी हो, ट्रेडमैन के हों चाहे वो जीडी के लिए हों, उन सभी कैंडिडेट को यहाँ 2 जनवरी को पहुंचना, इनका प्राइमरी डॉक्यूमेंट चेक होगा और सभी अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट साथ लेकर जाएं, जिसके पास नहीं होंगे उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ये बताया गया। 2 तारीख इसीलिए रखी गई है 2 जनवरी को।
उसके बाद जो तीन जनवरी से और तेरह जनवरी तक आपके इसमें पीएफटी, पीएमटी और मेडिकल ये सभी चीज़ें चलेंगी इसमें बच्चों के। और फाइनली डॉक्यूमेंट चेक करके न आपको एडमिट कार्ड इशू किया जाएगा चौदह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद जो आपका कॉमन एंट्रेंस एग्जाम है, रिटन टेस्ट है, वो अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को होगा। और ये भर्ती भारत के सभी राज्यों के लिए और सभी जातियों के लिए है। जिन भी बच्चों के पास में रिलेशन है, चाहे वो किसी भी जाति से है या किसी भी स्टेट का है, वो यहाँ पर भर्ती देख सकता है। वो भर्ती आपको बताई दी सोल्जर जीडी, सोल्जर जीडी में भी दो ट्रेड हैं यहाँ पर आपको बता दिया, एक सोल्जर एमटी के लिए है और एक सोल्जर एएसटी के लिए है। तो इस प्रकार से जो सोल्जर ट्रेडमैन में भी भर्ती देख सकते हैं और सोल्जर ट्रेडमैन भी दो प्रकार के हैं। यहाँ पर दो तरह की भर्ती होंगी सोल्जर ट्रेडमैन की भी, एक जो स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स स्टाफ की है ईआर की इक्विपमेंट रिपेयर, और एक सोल्जर ट्रेडमैन शेफ वगैरह की एक कुक की। तो इस प्रकार से जो भी मेरे भाई भर्ती में जाना चाहते हैं वो जा सकते हैं जो भी। उसके बाद इसमें बताया गया है कि जो भी डॉग कैंडिडेट भर्ती में जा रहे हैं वो डायरेक्टली रिपोर्ट करें पाँच नंबर गेट के ऊपर एएससी सेंटर में वन एटीसी में, जो वन एटीसी बेंगलुरु में है वहाँ पर जीरो पाँच सौ तीस आवर सुबह दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस को अपने डॉक्यूमेंट, ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ दो कॉपी सेट बना लें अपने और वो अटेस्टेड करवा लें भाई। ये साथ में बताया गया है कि अपने दो सेट तैयार रखें, एक सेट उनको वो ले लेंगे आपसे और वहाँ पर आपकी एंट्री होएगी। उसके बाद आप अंदर जा पाओगे गेट के ऊपर, पाँच नंबर गेट पर पहुंचना है और सुबह साढ़े पाँच बजे पहुंचना है दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस को, ठीक है। और ये पाँच नंबर गेट कहाँ पर है? एएससी ट्रेनिंग सेंटर है जो नॉर्थ में, वहाँ पर वन एटीसी के पास में है बेंगलुरु में, जीरो सेवन ये एड्रेस है, यहाँ पर पहुँच जाएं दो सेट लेकर भर्ती के लिए। और इसमें डॉक्यूमेंट आपको बता दिया, जो आपकी दसवीं बारहवीं जो ऑल ओरिजिनल मार्कशीट वगैरह हैं, जो डोमिसाइल हैं, जाति प्रमाण पत्र हैं, जो तहसीलदार प्रधान जिससे भी इशू हैं होते हैं। उसके बाद करेक्टर हैं, करेक्टर आपको पता ही है दो प्रकार के होते हैं, ग्राम पंचायत का एक स्कूल का जो हेडमास्टर, ये छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए करेक्टर कोई भी। उसके बाद बताया गया अनमेरिड सर्टिफिकेट भी जो भी विलेज सरपंच और प्रधान द्वारा बनाया जाता है, ये भी जो इंडिविजुअली साइन होते हैं और माँ बाप के साइन होते हैं, नोटरी से अटेस्टेड होता है, वो भी छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से जो है जिनके पास एनसीसी है और कोई डॉक्यूमेंट है जिस प्रकार का भी खेल का है कोई भी, वो सभी अपने साथ ले जाएं अटैच डॉक्यूमेंट जिनके पास भी जो है। और ये भर्ती में सारे डॉक्यूमेंट लेकर जाना, उनके दो सेट बनाकर अटेस्टेड करवा लेने हैं और ये पाँच नंबर गेट पर पहुंचना है दो जनवरी दो हज़ार इक्कीस सुबह साढ़े पाँच बजे। याद रखना भाई, जो भी मेरे भाई, चाहे वो सोल्जर जीडी की भर्ती देखें चाहे सोल्जर ट्रेडमैन की। उसके बाद जिन बच्चों की भी आयु अठारह साल से कम है, जो साढ़े सत्रह और अठारह के बीच में हैं, वो लड़के कंसेंट सर्टिफिकेट होता है, जो माँ बाप के अनुमति पत्र होता है, सहमति पत्र, वो लेकर जाएं साथ में।
इसमें फॉर्मेट दे रखा है वो इस चीज़ का। ये हमारे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ को डाउनलोड कर लें और वैसा बनवा लें। जो भी मेरे भाई जिसको समझ में ना आए हमें व्हाट्सअप कर दे, हम उन भाइयों को ये व्हाट्सअप पे भेज देंगे पीडीएफ वगैरह। उसके बाद बता रखा जो आयु है आपको इसमें और परसेंटेज, जो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए इसमें आपको बताया कि एमटी और एएसटी है, एएसएच, और इसके लिए दसवीं पास होना चाहिए, कोई भी स्टेट बोर्ड से हो दसवीं होना चाहिए, पैंतालीस परसेंट मार्क होने चाहिए, हर सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क होने चाहिए। इस प्रकार से जो भी बच्चा है भर्ती देख सकता है। और साढ़े सत्रह से इक्कीस साल उम्र है जो सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए। और सोल्जर ट्रेडमैन के लिए दसवीं पास हो, सिंपली तैंतीस परसेंट मार्क हो, उसके बाद साढ़े सत्रह से तेईस साल उम्र है। इस प्रकार से ये आपको बता दिया। ये सोल्जर ट्रेडमैन और सोल्जर जीडी के लिए दो प्रकार की भर्ती है, दोनों की शर्तें आपको बता दी गई हैं। फिजिकल फिटनेस टेस्ट होएगा आपका, उसमें आपको पता ही है फिजिकल फिटनेस टेस्ट में सोलह सौ मीटर की दौड़ होती है, जिसमें दो ग्रुप बनते हैं, एक पाँच मिनट तीस सेकंड के लिए एक्सीलेंट जिसके साठ मार्क दिए जाते हैं, और एक गुड का जो पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड तक जो भी बच्चे आएंगे वो उनको अड़तालीस मार्क मिलेंगे। और दस बीम के नंबर होते हैं, आपको पता दस बीम जो पुशअप वगैरह ऊपर खींचने हैं, पुलअप, उनको बीम जो होती हैं उनके लिए आपको नंबर दिए जाते हैं। ये दस बीम लगानी होती हैं और इसके चालीस मार्क, कुल मिलाकर सौ नंबर का फिजिकल होता है। और कुछ क्राइटेरिया होता है जो पास करना आपको ज़रूरी है, जैसे बैलेंस है, वॉकिंग जिग जैग पर बैलेंस बनाना आपको चलना है वॉकिंग उसके ऊपर, और नाइन फीट डिच क्लियर करना है, ठीक है, आपको चांस दिए जाएंगे। और नाइन फीट जो गड्ढा है वो कूदना है आपको। इस प्रकार से आपका ये फिजिकल हो जाएगा। उसके बाद आपकी हाइट वेट चेस्ट होएंगी और उसके बाद आपका मेडिकल होएगा, डॉक्यूमेंट चेक होएंगे और आपको एडमिट कार्ड इशू कर दिया जाएगा। इस प्रकार से बताया गया। कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को भी ध्यान में रखना भाई, जो मेरे भाई इस भर्ती में जा रहे हैं कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल को ध्यान में रखना। एक बार हमारा वीडियो ध्यान से सुन लेना। इसके लिए आपको बता दें, जो भी मेरे भाई भर्ती में जा रहे हैं वो क्या करना, सबसे पहले अपना जो टेम्परेचर और बीपी वगैरह वहाँ पर नापा जाएगा आपका, तो अगर आप संदिग्ध हैं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। उसके बाद आप सैनिटाइज साथ में रखें, मास्क वगैरह लगा कर रखें हमेशा, ठीक है दोस्तों। और जो आपके फ़ोन के अंदर है जो आरोग्य सेतु की ऐप है जो, वो डाल कर रखें दोस्तों। आपके फ़ोन है ना, जो स्मार्टफोन है हर बच्चे के पास में, भर्ती वालों के पास में, उनमें जो आ, ये जो ऐप है ना, ये डाल कर रखें।
आरोग्य सेतु ऐप। उसके बाद जो कोविड नाइन्टीन नेगेटिव सर्टिफिकेट है ये भी लेकर जाएं साथ में। और ये होगा Indian Council of Medical Research ICMR के द्वारा प्रमाणित होना चाहिए। आपके पास नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। जो लेबोरेटरी होती हैं उनसे आपको ये रिपोर्ट लेकर जानी और वो एक सप्ताह की चल जाएगी, not more than one week, एक सप्ताह से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, एक वीक के अंदर की रिपोर्ट होनी चाहिए आपके पास में। उसके बाद सभी कैंडिडेट भी हमेशा मास्क पहन कर रखें और जो सोशल डिस्टेंस है, जो गैप है, वो बोलते हैं ना गैप है ज़रूरी और मास्क पहनना भी, वो इस शर्त को यहाँ पर मानना आपको दोस्तों, ठीक है। गैप बनाकर रखना, सोशल डिस्टेंस, दो गज दूरी, मास्क ज़रूरी, उस कहानी पर चलना है यहाँ पर भर्ती में। और अगर इनमें नहीं पाए जाते हो तो जो हायर अथॉरिटी उसके द्वारा आप, आपको भर्ती से बाहर कर दिया जाएगा। और उसमें बताया गया है कि सारे जो राइट हैं वो रिजर्व हैं, जो भी भर्ती स्टाफ है उसके पास में, चाहे आप किसी भी भर्ती की स्टेज पर हो, चाहे मेडिकल हो रखे आपका, फिजिकल हो रखे, आपको गलती करने पर बाहर निकाल दिए जाओगे आप। ये बात याद रखना, स्मरण रखना, इसमें कोई अपील नहीं है, कोई कुछ सुनवाई नहीं है। यहाँ पर आपको पता ही है फौज का कि फौज में अनुशासन होता ज़रूरी है, अनुशासन में रहना बहुत ज़रूरी है। तो जो भी भर्ती में जा रहे हैं कैंडिडेट, इस बात को ध्यान रखना कि दो गज दूरी, मास्क का ज़रूरी, याद रखना ये दोस्तों ये बात। और भर्ती में जाओ, अपने दो सेट बनवा कर ले जाओ, सेल्फ अटेस्टेड सारे डॉक्यूमेंट बनवा कर ले जाना। इसमें कुछ एफिडेविट दिए हुए हैं जो स्टाम्प पेपर पे बनेंगे, वो बनवा कर ले जाओ। Non judicial paper stamp paper के हैं। उसके बाद ये जितने भी ये सर्टिफिकेट दे रखे हैं, अनमेरिड सर्टिफिकेट दे रखे हैं, ये हमारे पीडीएफ में हैं सारे। और अगर ये डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ है, डाउनलोड कर लेना। फिर भी समझ में नहीं आए हमें व्हाट्सअप कर देना, हमारा नंबर थंबनेल के ऊपर है, हम आपको ये जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। और ये भर्ती अभी दो जनवरी से शुरू हो रही, तो दो जनवरी को सभी कैंडिडेट को पहुंचना है, चाहे वो सोल्जर जीडी की या सोल्जर ट्रेडमैन की भर्ती देख रहा हो। और इनकी दोनों की भर्ती यहाँ पर एएससी जो नॉर्थ है सेंटर बेंगलुरु में, वो करेगा इस भर्ती को। तो बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, wish you happy new year दो हज़ार इक्कीस। भाई आपका भाई अजीत फौजी Sungarpuriya. Thanks for supporting.
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।